इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि ड्राइव के अंदर अगर आपको इस तरीके से इशू दिखाई देता है कांट लोड this page, तो इस प्रॉब्लम को हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं ये मैं आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिएगा। तो इसके लिए आपको सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, आपको जो है अपने फ़ोन की सेटिंग्स में जाना पड़ेगा। सबसे पहले अगर ड्राइव के अंदर ये इशू दिखा रहा है और यहाँ से आपको जो है अकाउंट्स एंड स्कैनिंग पर जाना है और यहाँ से आपको अकाउंट्स को स्कैनिंग पर लगा देना है, ठीक है, गूगल अकाउंट को। ये यहाँ से Google Drive के अंदर का भी ऑप्शन होता है, वहाँ से भी पर्टिकुलर एक पर भी लगा सकते हैं आप, चाहे तो सब पर लगा सकते हैं, सब पर ही लगा दीजिएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और अगर उसके बाद आपका इशू सॉल्व हो जाता है तो अच्छी बात है, नहीं होता है तो गूगल अकाउंट पर जो है अपने, अपने अकाउंट को रिमूव करिएगा और दोबारा ऐड कर लीजिएगा, ठीक है। रिमूव आप गूगल पर से ही कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। जहाँ पर स्कैनिंग करा उस पर क्लिक करके खोलकर आप रिमूव कर सकते हैं। तो अगर यहाँ पर आपकी प्रॉब्लम फिर सॉल्व हो जाती है अपने फ़ोन को बंद करके खोलने के बाद, तो फिर ऐप्स में जाइए, मैनेज ऐप्स में जाइए और यहाँ पर सर्च करिए आप जो है ड्राइव को। ड्राइव को सर्च करने के बाद अगर आप इसे खोल लीजिए, अगर इस पर रिस्ट्रिक्ट डेटा यूसेज लगा हुआ मिले तो सब पर टिक करके आपको ओके कर देना है। उसके बाद अपने फ़ोन को बंद करके खोलिए तो जो दिक्कत आपको देखने के लिए मिल रही होगी, अगर वो मिलती है तो कम आपको नंबर दिख रहा होगा मेरा, उस पर व्हाट्सएप कर दीजिएगा। बाकी यहीं पर आपका जो है सारा सोल्यूशन हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो अगर यहाँ पर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा।